नमस्कार। हमारे मुंह का गेटवे ऑफ इंडिया दांत होते हैं, यानी जैसे गेटवे ऑफ इंडिया हमारे देश की शान है, वैसे ही हमारे मुंह का मुंह की शान जो है दांत होते हैं। आपके दांत अच्छे दिखें तो आपके शरीर का स्ट्रक्चर का ऐसा पता चलता है कि ये व्यक्ति स्वस्थ है। दांत गंदे दिखेंगे, ख़राब दिखेंगे तो हमें जो है स्वास्थ्य का जो एक मानक होता है उसमें हम खरे नहीं उतरते। तो ये जो दांत है ये हमारे अच्छे हों और दांत सफ़ेद हों और दूसरी बात जड़ अच्छी हो। तो दांत के लिए आज हम बात करें, मैं आपको बहुत छोटा सा सिंपल सा उपाय बताऊंगा। आप सुनेंगे तो आपको लगेगा अरे ये तो हमें पता था, लेकिन इसको अगर आप अपना लेंगे, मैं अपनाने की बात कर रहा हूँ, अनुभव की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने अभी तक सैकड़ों लोगों के ऊपर ये प्रयोग अपनाया है, बहुत लाभ मिला और इसका कोई उपाय नहीं है। ये और मैं बात बताऊं, और सैकड़ों रुपए हम उसमें लगाते हैं। क्या? दांतों में झनझनाहट, दांतों में ठंडक लगना, हमारी जाड़ें जो हैं घिस जाती हैं, दांत ऊपर से घिस जाते हैं, उनकी जड़ें निकल जाती हैं और उसका सीधा सीधा उपाय हमें नज़र नहीं आता। तो हमें जब हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो हमें एक सेंसिटिव सेंसिटिविटी ख़त्म करने वाली पेस्ट का बताया जाता है कि ये पेस्ट का सेवन, पेस्ट को जो है रोज़ लगाइए और सुबह शाम ये जेल लगाइए। ये सब चीज़ें तो हैं। मैं आपको एक ऐसा उपाय बताना चाहता हूँ जिसका ना पैसा लगता है और हमारे घर में है और उसका बचाव जो है शानदार बचाव है। अब क्या उपाय है वो हम चर्चा करें, इससे पहले एक चर्चा करेंगे कि रात को सोने से पहले आपको मीठा नहीं खाना है। हम क्या कर रहे हैं, हमारी दांतों की जड़ों को दीमक लगा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम शाम को मीठा खा रहे हैं। आप मीठे में चॉकलेट खा सकते हैं, मीठे में आप आइसक्रीम खा रहे हैं, मीठे में मीठा दूध पी रहे हैं। अब ये जो मिठाई है, ये मीठा जो है, ये दांतों की जड़ों में जाके फंस जाता है, पूरी रात ये सड़ता है और उसमें कीड़े पैदा होते हैं, मीठे में कीड़े पैदा होंगे। तो वो मीठा जो है वो हमारी दांतों की जड़ों को धीरे धीरे खा रहा है। हम कुल्ला भी नहीं करते, कई तो कुल्ला करते हैं, लेकिन कुल्ला करते हैं तो दांतों के बीच में फिर भी मिठाई के पार्टिकल रह जाते हैं, और जो कुल्ला नहीं कर रहे हैं वो तो और ज़्यादा घातक काम कर रहे हैं। अब इन सब से बचने के लिए तो आपको एक छोटा सा उपाय बताता हूँ। दो दिन करिएगा, तीसरे दिन आपके मुंह में आपको शानदार नहीं महसूस हो तो मुझे कह दीजिएगा। बहुत अनुभूत है, अनुभूत ही प्रयोग बता रहा हूँ आपको, बुजुर्गों ने ही बताया है, बुजुर्गों के द्वारा ही काम में लिया जाता था। क्या करना है, एक गिलास गर्म पानी कर लीजिए, उसमें से आधा गिलास आधा गिलास लेना है आपको, आधा गिलास लीजिए और इतना गर्म की गुनगुना हो जाए और मुंह में आप ले सके इतना गर्म लेना है। उसमें आधा चम्मच नमक मिला लीजिए। नमक सेंधा भी हो सकता है और सफ़ेद भी हो सकता है, लेकिन मैं सेंधे नमक को आपको ज़्यादा प्रेफर करूंगा क्योंकि इसके ही प्रयोग हमने किए हैं। और सेंधा नमक वैसे भी अंदर चला जाए तो भी पेट को साफ़ करने वाला बहुत बढ़िया होता है। तो सेंधा नमक आधा चम्मच लीजिए, आधा नम आधा गिलास गर्म पानी में उस सेंधे नमक को मिला लीजिए। सब कुछ खा पी लिए, बस सोने की तैयारी है, उसी समय ये काम करना है। मुंह में कुल्ला ले लीजिए, मुंह में लेकर उसको दो मिनट तक पूरा घुमाना है, अंगुली से दांतों को रगड़ना है, अंदर भी रगड़ना है। जिनकी कैविटी जम जाती है दांतों के अंदर, वो कैविटी पंद्रह दिन में धीरे धीरे आधी कैविटी निकल जाएगी। ये ध्यान रखना, दांतों के आगे जो कैविटी जमी हुई है ये कैविटी निकल जाएगी और आपके दांत थोड़े साफ होने शुरू हो जाएंगे। तो रात को एकदम रगड़ के उस पानी से पूरा रगड़िएगा और फिर कुल्ला करिएगा, पानी अंदर बाहर करिएगा कुल्ले से और फिर थूक दीजिए। फिर दूसरा एक शेप और लीजिए, पूरा मुंह भरिए, ऐसे पूरा मुंह के अंदर कुल्ला कीजिए और पूरा रगड़िए, फिर डाल दीजिए। फिर तीसरा, ऐसे करके पाँच से छः मिनट तक आपको ये करना है। उसके बाद आपको मुंह जो है अगर बहुत खारा लगे तो हल्का सा पानी लेके एक बार कुल्ला कर दीजिए, फिर सो जाइए। आप अगले दिन सुबह देखिएगा कितना मुंह फ्रेश होता है। आपकी जो मिठाई खाई हुई थी, जो कीड़े थे जो पैदा हो रहे थे, वो धीरे धीरे उससे ख़त्म हो जाएंगे। कैविटीज़ जो है वो साफ़ होनी शुरू हो जाएगी और आपको बहुत अच्छा, मेन बात है मुंह में बहुत अच्छा फील होगा आपको, ऐसा लगेगा जैसे मुंह एकदम साफ सा हो रहा है। और तीसरी बात जो सबसे बेस्ट है वो है सेंसिटिविटी आपकी बहुत गायब हो जाएगी कि दांतों में नींबू लगता है, खट्टा लगता है और ठंडक गर्म लगती है। लेकिन जब से ये नमक पानी वाला सेवन मैंने मैंने सुना बहुत था लेकिन कभी किया नहीं, बहुत छोटा सा उपाय है लेकिन करते नहीं। जब मैंने किया और इसका प्रयोग देखा तो क्या गजब मुझे रिजल्ट मिले। अब मैं नींबू भी पूरा अगर खा जाऊं तो मेरे दांत खट्टे नहीं होते, जबकि घिसे हुए हैं दांत, फिर भी वो समस्या नहीं आ रही। आपने अब इसका एक छोटा सा उदाहरण बता दूं, आप बहुत सारे पेस्ट के लिए ऐड आते हैं, क्या आपके पेस्ट में नमक है? ऐसे ऐसे ऐड आते हैं, वो नमक क्यों है भाई? उन्होंने भी तो कोई रिसर्च किया होगा कि पेस्ट में नमक क्यों दे रहे हैं। तो आप देख लीजिए, सीधा नमक लीजिए ना, घर में तो पड़ा है, पानी में गर्म करके वो और ज़्यादा दांतों की जड़ों तक जाएगा और ज़्यादा साफ करेगा। इस नमक का प्रयोग कीजिए, दांतों को साफ रखिए, अपने शरीर को स्वस्थ रखिए, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और मीठे का कम से कम सेवन करें और जब भी मीठे का सेवन करें तब कुल्ला करें। और बच्चे को तो आप, मैं बताऊं, आप बच्चों को तो सुधार दीजिए, उनको ये नमक का कुल्ला पूरे घर को करना है। जो दिन में चॉकलेट खा चुके, जो आइसक्रीम खा चुके, उनको उनकी जड़ों को साफ करना, उनकी दांतों को एकदम क्लियर करना, ये प्रयास हमें करना है, सबको करना है। तो दांतों की सुंदरता, दांतों की कैविटी और सेंसिटिविटी, इसको ख़त्म करने का छोटा सा नमक का प्रयोग मैंने आपको बताया है। आप स्वस्थ रहें, आपके दांत भी स्वस्थ रहें और हंसते हुए सुंदर दिखे, चमके, आपके दांत चमकेंगे, आपकी पर्सनैलिटी चमकेगी और आप चमकते रहें, दमकते रहें, पूरे संसार में आपकी कीर्ति फैले, ऐसा विचार करते हुए मैं मेरे साथी घनश्याम के साथ, मैं Dr.Manoj Yogacharya त्रिनेत्र टीवी के लिए लेता हूँ इजाज़त। नमस्कार।